गरेलूप चार और सोगी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बावासीर से छुटकारत दिला देने वाले बहुती आसान और गरेलूप आए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बावासीर के बारे में हम थोड़ा सा जानकारी हासिल कर लेते हैं बावासीर विक्सित कब होती है जब मलास्य के आसपास नसों में सूजना जाती है और वैसे ये दो परकार की होती है पहली खुनी बावासीर और दूसरी बादी वाली बाव बवासीर में मस्सों से खुन गिरने लगता है और बादी बवासीर में मस्सों का और साथ दिनों के अंदर आपको बवासीर से चुटकारा दिला देंगे चाहे कितनी भी पुरानी और किसी भी तरह की बवासीर हो उससे आपको सिर्फ साथ दिन के अंदर चुटकारा मिल जाएगा पहला उपाई ये है दोस्तों कि आपको एक चम्मच सूखे आंगले का चुगरन लेना है और उसमें आधा चम्मच आपको मिलाना है सुध सहद और इसको सुध सहद को इसमें मिला कर इसका मिसरन तयार कर लेना है इस तरह से हमने इसमें आधा चम्मच सहद मिला लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लें ये मिक्स हो चुका है और ये नुस्खा भी बन चुका है दोस्तों सिर्फ इतना आपको करना है अब इस मिसरन को आप रोजाना सुभह और साम दोनों टाइम लेना है एक बार इसी तरह से बनाकर आप सुभह खाले पेटिस को ले लिजे और इसी तरह एक बार बनाकर साम को पांच और छे बज़े के आस पास इसको ले लिजे सिर्फ साथ दिन के अंदर आपको किसी भी तरह की और कितनी भी खतरनाग ववासीर है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा यह बहुत ही कारगर नुस्खा है इसलिए आप इसका इस्तिमाल जरूर करें दूसरे नुस्खा भी बहुत आसान है दूसरे नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए सिर्फ बड़ी इलाइची 50 ग्राम दोस्तों यह आपकी किचन में जरूर होगी इसको आप ले सकते हैं 50 ग्राम बड़ी वाली इलाइची ले लीजे और उसको तवे पर डाल कर अच्छे से जला लीजे और उसको भून लीजे जब वो पूरी तरह से जल जाए तब इसे आप पीश कर चुवरन तयार कर लीजे और इस चुवरन को आप सुभे खाली पेट आधा चमच पानी के साथ ले लीजे और दोस्तो इसी तरह से 7 दिन तक लगातार लेते रहिए बवासीर से आपको 7 दिन के अंदर पूरी तरह से छोटकारा मिल जाएगा बवासीर चाहे कितनी भी पुरानी हो और किसी भी तरह की बवासीर हो खुनी बवासीर हो या बादी बवासीर हो दोनों तरह की बावा सीर से आपको पूरी तरह से छोटकारा मिल जाएगा दोस्तो यदि हम इन नुस्खों के side effect की बात करें तो इनका कोई भी side effect नहीं है ये पूरी तरह से safe है और natural है आरवेदिक है एक बार में आपको एक ही नुस्खा इस्तेमाल करना है दोनों नुस्खे अलग-अलग हैं और दोनों में से कोई एक नुस्खा आप ले सकते हैं दोस्तो इन नुस्खों के साथ आपको कुछ परहज भी करने होंगे सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि आपको क्या नहीं खाना है इन साथ दिनों में आपको नमक का सेवन नहीं करना है और साथ ही आप उड़त की दाल, लोकी, घी, सेम, तले भुने पदार्थ, ज़्यादा घी तेल वाली चीजे ना खाएं और इसके साथ मैदा से बनी हुई चीजों का भी सेवन ना करें, कुल रिंग का इस्तिमाल ना करें दूब में बहुत ज़्यादे तक ना रहें, साइकल ना चलाएं, ये परहज़े आपको करने होंगे दोस्तों आपको क्या खाना है वो भी आप ध्यान से सुन लिजे मूंग या चने की ताल, पुराने, चावल, परवल, बथवा, तोरई, करेला, कच्चा पपिता, गुड़, दूद, सरसों का तेल, सोंट और पका हुआ, बेल ये चीज़ें आप खा सकते हैं, हरी सबजियां जो हमने आपको बताई हैं, ये वाली आप खा सकते हैं दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी ये वीडियो और बताएगे नियुस के आपको अच्छे लगे हूँ, तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, लाइक करें, और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, हम जल्दी फिल लोटेंगे, कुछ नई मर्च, और उनक तका भासते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें